wealthsky की न्यू इंटरेस्टिंग एक्साइटिंग वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। मेरा नाम है सुधीर और बात करेंगे इस वीडियो में हम Nifty and bank Nifty option chain के बारे में, उसको समझने की कोशिश करेंगे, अंडरस्टैंड करेंगे कल से जो नई सीरीज स्टार्ट हो रही है उसमें कैसा मोमेंटम रह सकता है और क्या रेंज बन रही है मार्केट की अगली सीरीज के लिए। तो जल्दी से चलते हैं ऑप्शन चेन डाटा पे, देखते हैं और समझते हैं। तो फाइनली दोस्तों मैं आ गया हूँ एनएसई की वेबसाइट पे, जहाँ पे हम Nifty and bank Nifty option chain data समझने की कोशिश कर रहे हैं। तो सबसे पहले कल की सीरीज़ लगा, कल से जो सीरीज़ स्टार्ट हो रही है उसकी हम बात करेंगे। अगर हम आज के मार्केट की बात करें तो आज के मार्केट में आप देख सकते हो एक गैप अप ओपनिंग हुई, उसके बाद एक प्रॉफिट बुकिंग दिखाई और उसके बाद मार्केट में रिकवरी आई। जिन लोगों ने इंडेक्स कोर्स बाई किया था पिछले 15 से 20 दिन के अंदर, उन लोगों ने आज काफ़ी अच्छा प्रॉफिट कमाया होगा, क्योंकि सेटअप सारा हमारी स्ट्रेटेजी के अकॉर्डिंग था, उसमें क्लियरिटी थी और ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट यहाँ पे Nifty में 100 पॉइंट सीधे सीधे कमाने को मिले। Bank Nifty में तो मोर देन 304 के अप्रोक्सीमेशन पॉइंट्स यहाँ पे कमाने को मिले हैं। तो अगर आपने आज प्रॉफिट कमाया है तो लाइक बटन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा, ताकि वीडियो को और भी इम्पोर्टेंट तरीके से बनाने में हेल्प मिले। अगर हम यहाँ पे आज के मार्केट के सेटअप की अगर बात करें तो देखो, सबसे पहले Nifty की बात करते हैं। ऑप्शन चेन में देख लेते हैं कि Nifty में कैसा सेटअप बन रहा है और कल से जो नई सीरीज स्टार्ट हो रही है उसमें सबसे पहले आज की क्लोजिंग आप देख सकते हो 10,700 के ऊपर Nifty ने क्लोज दिया है, 739 पे क्लोज आया है, 121 पॉइंट Nifty चढ़ के बंद हुआ है। जैसा कि मैंने आपको कल के दिन में बताया था कि आपके लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट रहेगा 10,600 का और Bank Nifty में आपका इक्कीस दो सौ इक्कीस हज़ार का जोन आपके लिए एक सपोर्ट का काम होगा। एग्जैक्टली Bank Nifty ने 21,000 के लेवल पे सपोर्ट पे काम होल्ड किया और वहाँ से रिकवरी देखने को मिली है। एक हेल्दी कह सकते हैं करेक्शन के बाद रिकवरी आई है तो काफ़ी स्ट्रॉन्ग थी। अब आगे की जो राह है वो शायद हमारे लिए और भी क्लियर होगी, जो कि 11,000 के टारगेट के लिए आगे मार्केट जो ऊपर जाएगा। अगर हम यहाँ पे समझने की कोशिश करें कि कल से जो सीरीज स्टार्ट हो रही है उसमें कहाँ पे कौन से लेवल पे सबसे ज़्यादा पुट राइटिंग हो रही है, तो उसमें देखा जाए तो सबसे इंपॉर्टेंट लेवल आता है 10,600 का, जहाँ पे कि आपको क्लियरली 13 लाख का ओपन इंटरेस्ट यहाँ पे क्लियरली दिख रहा है। वहीं अगर हम बात करें 10,600 की कॉल की तो सिर्फ 3,40,000 का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब सिर्फ इतना सा है कि 10,500 10,600 ये दोनों इंपॉर्टेंट सपोर्ट होंगे। यानी जो मार्केट ने अभी जो रिसेंटली लो बनाया था 10,570 का, वो आपके लिए एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट का काम करेगा आगे आने वाले दिनों में। अगर हम कॉल राइटिंग की बात करें तो कॉल राइटिंग में हमारे पास 11,000 का लेवल सीधा आता है, जहाँ पे कि 13 लाख का ओपन इंटरेस्ट खड़ा है। इसके बाद अगर बात करें तो दस आठ सौ पे करीब nine lakh seventy six thousand का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है। लेकिन देखने की चीज़ ये भी है कि अगर दस आठ सौ की हम पुट की बात करते हैं तो two lakh twenty eight thousand का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है, प्लस दस सात सौ की जो पुट है यहाँ पे seven lakh sixty three thousand का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है, प्लस दस सात सौ की जो कॉल है वहाँ पे seven lakh thirty five thousand का ओपन इंटरेस्ट खड़ा है।
क्लियरली यहाँ पे जो मोमेंटम है वो ऊपर की तरफ शो हो रहा है। क्यों हो रहा है? क्योंकि पुट राइटर्स आप देख रहे हो थोड़ा सा ऊपर आके पुट राइटिंग कर रहे हैं, जबकि कॉल राइटर अगर देखें तो स्ट्रांगली 11,000 को अपना एक इम्पॉर्टेंट लेवल समझ रहे हैं कि 11,000 के ऊपर Nifty नहीं निकल सकता, इसीलिए उन्होंने अपना जो स्ट्रॉन्ग पॉइंट समझा है वो 11,000 है और 11,000 पे कॉल राइटिंग कर रहे हैं। अब मार्केट कैसे मूव कर सकता है इस चीज़ को हम समझने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले देखो Nifty का ये चार्ट है, आधे घंटे का ये चार्ट है। यहाँ पे फिलहाल हम इस चैनल के अंदर ट्रेड कर रहे थे, इस चैनल के अंदर हम एंटर किए तब मैंने आपको बताया था क्लियरली 10,550 से लेकर 10,570 आपके लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट होगा मार्केट का, क्योंकि हम यहाँ पे हर्डल फेस कर रहे थे और जब हमने ब्रेकआउट दिया था तो इसी को हमने पार किया था और फिर इसके नीचे हमने गए नहीं है। तो एग्जैक्टली मार्केट में आप देख रहे हो कि ऊपर तक मार्केट गया दस हज़ार नौ सौ आठ सौ, दस हज़ार आठ सौ पचानवे तक गया, यहाँ पर 10895 तक गया, वहाँ से ये आपको रिट्रेसमेंट दिखाई दे रहा है। फिर एक गैप अप ओपनिंग हुई, दोबारा से 10,830 के पास तक गया, फिर वहाँ से एक रिट्रेसमेंट देखने को मिला। तो अगर यहाँ पे हम नोटिस करें, एक चीज़ देखने वाली है कि हमने देखो यहाँ पे एक अटैम्प्ट किया, ये आपको अटैम्प्ट दिख रहा है 10,830 को पार करने का, ये अटैम्प्ट फेल हुआ। फिर हमने ये अटैम्प्ट किया, ये भी फेल हुआ। फिर हमने गैप अप में इसको तोड़ा, वो भी फेल हो गया और उसके बाद हमने करेक्शन दिखाया, फिर हमने एक बार रिकवरी दिखाई और फिर फेल हो गए हम, फिर मार्केट नीचे आ गया। ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट एक दो तीन चार, चार बार हम दस आठ सौ तीस को निकालने में फेल हो चुके हैं। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि यहाँ पे जो सेलर्स थे, देखो सेलर्स क्या थे यहाँ पे कि यहाँ पे मार्केट गया, फिर सेल आया, फिर यहाँ पे मार्केट गया, फिर सेल आया, फिर यहाँ पे मार्केट आया, फिर यानी कहीं ना कहीं यहाँ पे जो लोग शॉर्ट करके बैठे हुए हैं, धीरे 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 उनकी पोजीशन हल्की होती जा रही है। क्यों होती जा रही है? क्योंकि ये बार बार इस लेवल को टेस्ट कर रहा है। तो इस बार चांसेस यहाँ पे करीब करीब 95% के बनते हैं कि मार्केट इस लेवल को निकाल देगा और इस लेवल के को निकालने के बाद जो इम्पोर्टेंट लेवल आता है वो सिर्फ 11,000 का आता है। तो सेम लॉजिक है जो हम पिछले 3-4 दिन पहले फॉलो कर रहे थे कि दस आठ सौ तीस के ऊपर आपको दस नौ सौ की कॉल खरीद के काम करना है। ठीक है, दस आठ सौ तीस के ऊपर हम अगर होल्ड कर गए और क्लोजिंग आ गई, बहुत ही अच्छी बात है अगर क्लोजिंग आ गई, लेकिन अगर होल्ड करते हैं तो आपको एक अच्छा मूवमेंट मिल सकता है। उस टाइम आपको दस नौ सौ की कॉल खरीदनी है और ग्यारह हज़ार के आपके टारगेट होंगे। फिलहाल आपके लिए ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट है करीब करीब दस हज़ार छः सौ तीस से लेकर दस हज़ार पाँच सौ सत्तर का, इस जोन के बीच में अगर Nifty मिलता है आपको तो आप खरीद के ही काम करिए। अगर हम Bank Nifty की बात करें जिसने कि काफ़ी बड़ा ऊपर से रिट्रेसमेंट दिखाया है, तेईस हज़ार से इक्कीस हज़ार, दो हज़ार पॉइंट बहुत होते हैं और Bank Nifty के मोमेंटम के लिए 2000 पॉइंट का रिट्रेसमेंट बहुत ही ज़्यादा था, कह सकते हैं बहुत ही हेल्दी करेक्शन है यहाँ पे। अब जो मोमेंटम बनेगा वो स्ट्रॉन्ग बनेगा। एक आपको यहाँ पे एक इम्पॉर्टेंट चीज़ बता देता हूँ, यहाँ पे ये देखो, ये आपको क्लियरली दिख रहा है, ये थोड़ा सा टेक्निकल भाषा में आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। ये एक ट्रेंड लाइन है जो नीचे से आपको ये पॉजिटिव ट्रेंड लाइन है जो अपवर्ड डायरेक्शन में मार्केट को सपोर्ट दे रही थी। यहाँ पे हमने इसको ब्रेक किया था, यहाँ पे हमने ब्रेक किया था। ये बेसिकली ब्रेक जब हुआ था जब यहाँ पे जो सेकंड मॉरेटोरियम की जो खबर आई थी वो लगा दिया गया था, तब मार्केट ने Bank Nifty ने इस लेवल इस जो ट्रेंड लाइन को ब्रेक किया था। फिर हम नीचे गए, चार पाँच दिन ट्रेड करके उतने ही स्ट्रॉन्ग वॉल्यूम के साथ हमने इसको दोबारा से अप साइड पे ब्रेक कर दिया था। यानी उसके बाद से, यानी हम अगर जून से बात करें तो जून के बाद हमने इस लेवल के नीचे हमने क्लोजिंग नहीं दी है, जो ट्रेंड लाइन थी इसकी क्लोजिंग नहीं दी। आज का एक ऐसा दिन बन रहा था जो कि हम इसके नीचे क्लोज दे सकते थे, ये है वो लाइन, लेकिन आज मार्केट ने इसको रिस्पेक्ट किया और इसके ऊपर ही आके क्लोज दिया है। इवन हमने 10,330 के नीचे क्लोजिंग नहीं दी। इट इंडिकेट्स कि मार्केट में जो ऊपर से बेसिकली जो गिरावट आई थी 23,000 से 21,000 तक की, ये सिर्फ और सिर्फ प्रॉफिट बुकिंग थी, थोड़ा सा रिट्रेसमेंट था जो कि ऊपर से लोगों ने शॉर्ट बनाए जिन्होंने उन्होंने बेचा। प्लस यहाँ पे क्लियरली प्रॉफिट बुकिंग मार्केट में दिखी थी, क्योंकि काफ़ी तेज़ी से नीचे से अगर देखा जाए तो ऑलमोस्ट 20,000 से 23,000 तक के लेवल पे आपको काफ़ी अच्छा प्रॉफिट मिल रहा था within a short term period में, क्योंकि हम जून से चल रहे हैं। जून की अगर बात करें तो thirty two thirty five days में हमें एक अच्छा प्रॉफिट मिल रहा है, तो प्रॉफिट बुकिंग ज़रूर आएगी। 23,000 एक इम्पॉर्टेंट लेवल था जहां से ये प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली। तो कहीं ना कहीं बुल्स नीचे से एक्टिव हैं कि वो जो ट्रेंड लाइन है मार्केट की, जो पॉजिटिव बेसिकली मार्केट की जो पॉजिटिविटी है उसको ख़राब नहीं होने दे रहे हैं, उसको अभी भी होल्ड कर रहे हैं। तो सेम चीज़ है, 22,000 के ऊपर निकलता है तो आप फिर तेईस हज़ार, तेईस हज़ार पाँच सौ के लिए आप मार्केट Bank Nifty को लॉन्ग कर सकते हैं। फिलहाल के लिए जो टारगेट होगा पहला वो होगा आपका 22,000 का। यहाँ पे अगर कल के दिन हम, हम आज के हाई को निकालते हैं तो कल हम करीब करीब 21,900 तक जा सकते हैं। जब तक हम इस लाइन के ऊपर ट्रेड कर रहे हैं, क्लोजिंग दे रहे हैं, तो हम भी Bank Nifty में पॉजिटिव हैं। अगर थोड़ा सा लंबा व्यू लेके चला जाए तो अगस्त की 22,000 की कॉल को लिया जा सकता है और उसका जो टारगेट होगा अभी करीब आई थिंक तो हज़ार के आसपास चल रही है, यानी 20,000 रुपये का आपका, 20 नहीं 25 का लॉट हो गया है, 25,000 का आपका इन्वेस्टमेंट होगा और उसमें जो टारगेट आपको मिल सकता है करीब करीब आपका 2000 से 2200 का टारगेट मिल सकता है, यानी आपकी जो वो पर्टिकुलर जो कॉल है वो डबल हो सकती है अगले एक महीने में। इस चीज़ को कि यहाँ पे क्लियरली मैं आपको बता रहा हूँ। दूसरी चीज़ अगर देखा जाए यहाँ पे, जैसे कि मैंने आपको बोला है कि डाउन है, ब्रेकआउट दिया है, और अगर देखा जाए यहाँ पे कि यहाँ पे मैं डे चार्ट लगा देता हूँ आपको, ये देखिए यहाँ पे ये इसने ब्रेकआउट दिया और ऊपर की तरफ यहाँ पे ये जाने की कोशिश किया, लेकिन 27,000 के ऊपर इसने क्लोजिंग नहीं दे पाई, वहाँ से दोबारा से रिट्रेस आया है। अगर ये 26,500 के नीचे दोबारा से चला जाता है तो फिर ये दोबारा से इसी चैनल के अंदर ट्रेड करने लगेगा जिस चैनल के अंदर दोबारा हम कंसोलिडेशन देख रहे थे डाउ का। अगर ये नहीं जाता है तो अच्छी बात है, यहाँ पे ये सपोर्ट लेके बाउंस बैक करके फिर ऊपर की तरफ बढ़ेगा। और अब यहाँ पे जो होप बनी है मार्केट की तेज़ी की, उसमें दो तीन बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं। एक है यूएस में एक और अनदर स्टिमुलस पैकेज आने वाला है, पहली चीज़। दूसरी चीज़ है जो सबसे बड़ी होप है वो है वैक्सीन की, क्योंकि अब जैसा कि मार्केट में आपको पता है ऑलरेडी मॉडर्ना की जो वैक्सीन थी वो ऑलमोस्ट 99% सक्सेसफुली ट्रायल उसके गए हैं और उसका जो लास्ट फेज का ट्रायल है जिसमें कि 30,000 पीपल्स को वो टेस्ट किया जाएगा उस वैक्सीन को, तो वो 27 जुलाई को स्टार्ट होगा। तो कहीं ना कहीं इस खबर पे मार्केट ऊपर की तरफ शिफ्ट होना स्टार्ट होगा। तो 27 जुलाई ज़्यादा दूर नहीं है, 6-7 दिन का यहाँ पे कह सकते हैं पीरियड है। यहाँ पे कल 17 है, 10 दिन बाद वो ट्रायल स्टार्ट होगा और 10 से 12 दिन में हमें उसका रिजल्ट पता चलेगा। तो उससे पहले मार्केट कहीं ना कहीं इस होप में ऊपर की तरफ मूव कर सकता है। दूसरी यहाँ पे एस्ट्राजेनेका ने भी कल अनाउंस कर दिया है कि उनका भी जो ट्रायल है वो सक्सेसफुली 100% सक्सेसफुली गया है, तो उसका भी आउटकम बहुत ही जल्द आ सकता है, हो सकता है आज आ जाए और उनका भी लास्ट फेज ऑफ ट्रायल बहुत ही जल्द स्टार्ट होगा। तो कहीं ना कहीं कोई ना कोई कंपनी आपको ये खुशखबरी दे देगी कि जो वैक्सीन है वो फाइनली डेवलप हो गई है और जो इकोनॉमी का जो रिबाउंड होगा वो इतना कह सकते हैं शार्प होगा, लेकिन उससे ज़्यादा हमारा मार्केट तेज़ी से रिकवर करेगा। हो सकता है बाद में प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिले, लेकिन इनिशियली आपको सिंपल सी चीज़ें, अभी रूमर्स हैं तो रूमर्स में ही तेज़ी बनेगी, जब आउटकम आ जाएगा तब हो सकता है प्रॉफिट बुकिंग आपको देखने को मिलेगी। तो इसलिए आप पहले से प्रिपरेशन रखिए कि हो सकता है आपको अगले 10 से 15 दिन में एक अच्छी 9-10% की रैली देखने को मिल जाए मार्केट के अंदर। तो हमारे जो मेरे Nifty के लिए जो टारगेट है वो 11,200 तक के टारगेट है। अगर हम 10,830 को निकालते हैं तो दस दो सौ, ग्यारह दो सौ तक ईजिली जा सकते हैं। Bank Nifty में जो टारगेट है वो 24,000 तक का टारगेट है। तो नज़र रखिएगा मार्केट पे, इस तरीके से आप प्लान कर सकते हैं अपने आगे आने वाले एक हफ्ते और दो हफ्ते को। तो I hope दोस्तों ये पर्टिकुलर डाटा आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। I hope ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं सुधीर लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।